मुर्गियां चोरी करना एक ने की है स्यासत की भाग दोड में शिरफजल मर्वत को लोग भूलते जा रहे हैं मर्वत साब का कहना है कि जो मुझे भूल जाए अल्लाव से जर्दारी जैसी इज़त अबामा जैसी रंगत नवाश शरीफ जैसा है स्ट्रैल और चाहत फत्य अली खान जैसी आवास दे पहले पढ़ने को मिलता था कि इलम हासिल करो चाहे चीन जाना पड़े और अपके हालात को देख कर ये कहा जा सकता है भीक मांगो चाहे तुम्हें चीन ही क्यों न जाना पड़े दोस्तो बरतानिया में के जज़ सारी जिन्दगी सरफ एकी घर बना पाता है और पाकिस्तानी जज़ बरतानिया में चार घर बना लेता है लगता है कि हमारी करनसी बरतानिया धूरतांिया से बैतर है शेखर रिशीस आप कहते हैं के मेरा और बिलो रानी का अंडर ग्रांट सीन अब ख़तम हो चुका है अब तो चार पठान हार वकत तेल की शीशी लेकर बिलो रानी को ढूटते रहते हैं ये इस मुल्क में ये क्या हरामी पन हो रहा है। करवाई जाए और आइंदा ना खेलने की प्रेस कांफरेंस भी करवाई जाए। कहां से आते हैं दोस्तों पाकिस्तानी क्रिकेट टीम लगातर मैच हरती जा रही है। शेक रिशीद कहते हैं कि अगर इनको खुसरों के साथ भी खिलवाय जाए तो ये तब भी हर जाएंगे। आज अफसोस का दिन है हमने हार नहीं था ये हिजड़ों के साथ टीम खेलती वहाँ भी आरती ये खुआजा सराओं के साथ क्रिकेट खेलते वहाँ भी हारते ये। दोस्तों काइद आजम भी जन्नत में सोचते होंगे कि दुनिया में भी अजीब प्रोग्राम चल रहा है। ये वीडियो काफी पुरानी है जहां डीजल बाबा लोगों को 100-100 रुपे देकर खुद को काइद कहलवाते हैं। पुरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान को आटिमी ताकत बनाने वाले शफ का नाम डक्टर अब्दुकदीर खान है। अच्च्छन को अटिमी ताकत बना तब मिया जी भटी में वल्डिंग करते थे और ये कारноमा भियूनी का सरअग्जाम दिया हुआ है पाकिस्तान को आटमी टाकत बनाने का खाब जुल्फिकार अली भुटो ने देखा था जब उन्होंने वो इरादा किया तो इमरान खान बेरोने मुलक आयाशी कर रहा था और उसके बाद जब नवाज शरीक ने नाइन्टी एट में वो दुमाके किये और पाकिस्तान को रहती दुमिया तक अल्लत आला के फुजलो करम से इतामिक पावर बना दिया आटमी टाकत बना दिया तो तब भी इमरान खान बेरोने मुलक आयाशी कर रहा था दोस्तों बिलो रानी के बारिश आता है तो पानी आता है के बाद पेशे खिदमत है मिया शोबास जी का कौमे बनाने का फॉर्मूला जरा प्यार से मलाहिज़ा फर्माएं दोस्तों शुरू से लगता था कि सहसत दांस सिर्फ अवाम को बेवकुफ बनाने का नाम है लेकिन यहाँ तो शोबाजी और हवस का समदर रूज पर है हिना परवेज बट कैमरे पर आते ही सब कुछ उपन करना शुरू कर देती है इस अगली वीडियो को देख कर रहे आपको भी अंताजा हो जाएगा कि पटवारियों में तेने जूट बोलने की हिम्मत कहां से आती है आप प्राइम मेर मानी एट भी दमाके ना करें हमारा जमीर खरीदने की कोशिश की गई जमीर दोस्तो छोटे चेतन और उनके बशिंदे जहां भी जाते हैं उनकी नजरे उपर नीचे चलती रहती है पता नहीं ये कैमरों से बच कर लोगों की जेब कारते है या फिर इन्हें मौत का फरिश्टा नजर आता है एक होता है सफे जूट फिर आता है वो जूट जो मौलाना फजल उशरीफ अवाम से बोते हैं जिस पर इन्सान यकीन नहीं करता लेकिन जन्वर जरूर करता है कुछ भी? परवेज लाही भी शहबाज शरीफ साहब की हजामत करने में अवल कदम नज़र आते हैं अब इस वीडियो में आप खोदी देखिए दोस्तों शेबाज शरीफ वो वाहिद सहसत दान है जो अपनी कौमी जबान अंग्रेजों के सामने बोलने में शरम नहीं खाते अब आप यह नहीं समझें कि मियाज जी को अंग्रेजी नहीं आती क्योंकि हकीकत में ऐसा ही है दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी वीडियो को एंड करने से पहले आपसे गुजारी शेक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाजमें से लाइक कर दे और साथ लगे बेल अकिन को दबाना ना भूले ताकि हमारी हाराने वाली नई वीडियो आप सबसे पहले देख सके मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए खुदा हाफिज